हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस्टेडी नहीं स्टॉप चेनल पर दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग हिस्ट्री के 25 मोश्ट इंपॉर्टन कोशन्स डिसकस करेंगे और जितने भी कोशन्स मैंने लिए हैं सभी कोशन्स प्रीबियस एर इकजांस में पूछे जा चुके हैं तो सभी कोशन्स बहुत इंपॉर्टन्स हो सकते हैं आपके किसी भी आने वाली प्रतियोगी प्रेक्चा खली तो वीडियो को लाज तक देखेगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेर करना ना भूलेगा तो दोस्तों आईए शुरू क किस ने किया था यहाँ पर बदाना है तो इस कोशन्स का राइट एंस हो जागा ओप्सन भी थांसन ने तो थांसन इनका पूरा नाम था जर्गेंसन थांसन तो इन्होंने अठारफ सो बीस इसवी में जो कोपन हेगेंस से सामाग्रिया प्राप्त हुई थी उनके आधार पर इन्होंने पासार, कांसे और लोह यूग का ती यूग ये विभाजन इन्होंने किया था तो यहाँ पर बी ऑप्सन इसका राइट एंस हो जाएगा अगला कोशन है उत्खनित प्रामारों के अनुसार पसू पालन का प्रारम कब से माना जाता है बताना है तो भारत में जो होसंगाबाद मध्य प्रदेश में है और इसके अलाव बागावर योकी राजस्थान में है तो वहाँ से जो प्रामार मिले हैं तो उसके अनुसार परसू पालन के साक्षी मिलते हैं मध्य पासार काल में तो यहाँ पे राइट एंसर हो जाएगा option D मध्य पासार काल अगला अगला question है भारत में मानो का सरप्रथम साक्षे कहां पर मिला है तो मानो का साक्षे जो है भारत में सरप्रथम कहां पर मिला है तो मध्य प्रदेश के पस्यमी नर्मदा छेत्र से मानो के साक्षे मिले हैं और इन साक्षे की कोच कब हुई है तो 1982 में हुई है तो यहाँ पे राइट एंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे D option इसका राइट एंसर हो जाएगा नर्मदा घाटी अगला question है मानो द्वारा सरपत्रम प्रियोक तो अनाज कौन सा था तो मानो द्वारा सबसे पहले कौन सा अनाज प्रियोक क्या गया था तो यहाँ पे राइट अंस हो जाएगा जो, C option इसका राइट अंस हो जाएगा जो, जो जो की 8000 इसा पूर के आसपास भूमद्ड सागर हों इरान के मद्ड इस्तित पस्चमी एसिया के देशों में जो है इसके प्रियोग के साक्षे मिले हैं, तो यहाँ पे राइट अंसर क् तो यहाँ पे खेती के सबसे प्राची इंतम साक्षी कहां से मिले हैं, तो B option इसका राइट अंस हो जाएगा लहुरा देव, जो की UP के संत कभी नगर जिले में स्तित हैं, और यह जो है, यहाँ से प्राप्त हुए हैं, लगबग 8000 से 9000 इसा पूर के आसपास के चावल की ख इसका राइट अंस हो जाएगा, इससे पहले माना जाता था मेहरगर, जो की पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है, तो वहाँ से खेती के साक्षे सबसे प्राची इंतम माना जाता था, लेकिन जो नवींतम खोज है, तो उसके आधार पर यह माना जाता है कि लहुरा देव से खेती के सबसे प्राचिन्तम साक्षे प्राथ में हैं तो यहां पे B option इसका राइटन्स हो जाएगा लहुरा देव अगला question है निमलिखित में से किसको चालको लिथिक यूग भी कहा जाता है तो बताने है इसमें से चालको लिथिक यूग किसको कहा जाता है पुरा पासार यूग को या नव पासार यूग या तामर पासार यूग या लो यूग तो चालको लिथिक यूग कहा जाता है तामर पासार यूग को ठीक है तो यहां पे C option इसका राइटन्स हो जाएगा तामर पासार यूग अगला question है नौदा टोली का उत्खनन किस ने किया था तो नौदा टोली का उत्खनन किस ने किया था बताने हैं आपे नौदा टोली जो की मद्ध प्रदेश में है जो की एक टामर पासारी अस्थल है तो इसका उत्खनन किस के दोरा किया गया था तो इसका उत्खनन किया गया था HD सांकलिया के दोरा तो C option इसका राइट एंस हो जागा HD सांकलिया ने 19 टोली का उत्खनन किया था अगला question है राक का टीला निमलिखित में से किस नौपासारिक स्थल से संबनित है तो राक के टीले जो है कहां से प्राप्त हुए है तो ये संगन कल्लू से प्राप्त हुए है B option इसका राइट एंस हो जागा संगन कल्लू ये जो है करनाटक में महसूर के पास वेलारी डिश्टिक में है जो कि नौपासार काली नस्थल है तो यहीं से जो है राख के टीले प्राप्त हुए है तो यहाँ पे B option इसका right answer हो जाएगा संगन कलो Next question है भीम बेटका किसके लिए प्रसिद्ध है तो भीम बेटका की गुफाओं की बात करते हैं तो यह जो है मर्द प्रदेश के राइसेन जिले में है मर्द प्रदेश के राइसेन डिश्टिक में यह जो है इस चित है जो की प्रागयती है सेल चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है तो यहाँ पे right answer क्या हो जाएगा यह गुफाओं के सेल चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है यह option इसका right answer हो जाएगा और भीम बेट का गुफाओं की खोच किस ने की थी तो इसकी खोच की थी वी एस वाकंकर ने वी एस वाकंकर ने इसकी खोच की थी ठीक है अगला question है निमलिखित में से किस अस्थल से मानो कंकाल के साथ कुट्टे का कंकाल भी सवाधान से प्राप्थ हुआ है तो मानो कंकाल के साथ कुट्टे का भी कंकाल कहां से मिला है तो इसका right answer हो जाएगा option B बोर्ज होम बोर्ज होम जो की जम्मु कस्मीर में सिरी नगर के पास इस्तित है और यहाँ से जो है मानो कंकाल के साथ कुट्टे का कंकाल भी मिला है और यहां से गर्तवास भी मिले है गर्तवास यानि कि गड्धे वाले घर भी यहीं से मिले है ठीक है यहां से गर्तवास भी मिले है तो यहां पर B option इसका राइटेंस हो गया बोज होम अगला question है भारतिये पुरा तत्यों का जनक किसे कहा जाता है तो भारतिये पुरा तत्यों का जनक किसको कहते हैं तो इसका राइट अन्स देखा, और सने Alexander Cunningham, जोकी British सेना में सेना दिकारी थे, और ये 1861 में रेटाइर होने के बाल, इनको भारतिये पुरा तत्यों सर्वेच्चर का पह यहाँ पर A option इसका राइटन से हो जाएगा अगला question है राष्ट्रिय मानो संग्रहाले कहाँ परिस्ति थे तो राष्ट्रिय मानो संग्रहाले इसका आप नाम चेंज कर दिया गया है इसका नाम क्या हो गया है अब इसका नाम है इन्रा गांधी राश्टिये मानो संग रहाले और यह कहां पर है तो यह जो है भोपाल में है ठीक है C of Sun इसका राइटन से ज़ेगा भोपाल मद्धिप्रदेश में यह है राश्टिये मानो संग रहाले अगला कोश्चन है सिंदु सब्वेता संबंदित है तो सिंदु सब्वेता किस से संबंदित है प्राग एतिहासी की उगसे या आद्दे एतिहासी की उगसे या उत्तर एतिहासी की उगसे तो सिंदु सब्वेता की बात करते हैं तो ये संबंदित है आद्दे एतिहासी की लेखन कला का ग्यान तो था लेकिन उसको पढ़ा या समझा नहीं जा सकता था ठीक है और ये कब से कब तक कमाना जाता है तो ये जो है पचीस सो से लेकर के छेस सो बीसी तक का जो समय है इसको जो है आध एतिहासी के युग में रखा जाता है अगला कॉशन है सिंद घाटी की सब्वेटा गयर आरे थी क्योंकि तो सिंद घाटी की सब्वेटा गयर आरे क्यों मानी जाती है क्योंकि वो नगरिय सब्वेटा थी या उसकी अपनी लिपी थी या उसकी खेती हर आर्थ बियस्ता थी या उसका विस्तार नर्मदा घाटी तक था तो जो सिंधुगाटी की सब्वेता है वो एक नगरिय सब्वेता थी जबकि हम आरे सब्वेता की बात करें तो यह जो है ग्रामीर सब्वेता थी तो यहाँ पे राइट एंसर क्या हो जाएगा ये एक नगरिये सब्वितादी, तेक हैं, ये option इसका rightence हो जाएगा, अगला question है, हरपा संस्कृती की जानकारी का प्रमुक्स रोट है, तो हरपा संस्कृती की जानकारी का प्रमुक्स रोट क्या है, सिला लेक है, या पकी मिट्टी की मोहरों पर अंकित लेक है, या पुरा त लात्वी कुदाई ये तीनों जो है इसके सही अंसर हो जायेंगे तो D ओप्षन यहाँ पर राइट लाइट अंस हो जैगा उपरोक्त सभी अगला कॉर्शन है भारत में चान्दी की उपलब्ता के प्राचीन्टम साक्षे कहां से मिले हैं तो बारत में चान्दी की उपलब्त है कि ये लोग राजस्थान की जावर और अजमेर की खानों से चांदी निकालते रहे होंगे तो यहाँ पर यह और संस्किती से जो है चांदी की उपलब्ता के सबसे प्राचीन साख्षे मिलते हैं अगला कॉस्चन है हरपपा में मिट्टी के बर्तनों पर सामानिता किस रंग का उपयोग हुआ है तो हरपपा में जो मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए है उन पर सामानिता किस रंग का उपयोग हुआ है तो हरपपा में जो है दो तरह के मिट्टी के बर्तन प्राप्त देखती थी लाल रंग से पुते हुए होते थे और इसके निचले हिस्षों पर काले रंग से चित्रकारी हुआ करती थी ठीक है तो यहाँ पे मिट्टी के बरतनों पर सामानेता लाल रंग का प्रियूक किया जाता था तो यहाँ पे ए ओप्सन इसका राइटन्स हो जागा तेरा कोटा की कलाकतिया मिली है तो उसमें कौन से जानुवर का चित्र नहीं है तो हरपा संस्किती से जो मोहरे प्राप्त हुई है या तेरा कोटा कलाकतिया उसमें जो है हाथी का चित्र है गेंडे का बाग का हीरण का और भेड़ा आदी जानुवरों का चित्र नहीं हाप या लोथल में तो जुते हुए खेट के जो साक्षे हैं वो मिलते हैं काली बंगा से option 20 का राइटन सुझेगा काली बंगा काली बंगा जहें कहां पे है राजस्तान में है ठीक है तो यहां से जुते हुए खेट के साख्ची मिलते हैं और काले रंग की चूड़ियां यहां से मिली है पत्थर के जो तौलने वाले बांट होते वो मिले है और अगनी वेदी यहां से मिली है तो यह कुछ चीजे हैं जो यहां से मिली है तो सिंध सब्यता में जो स्नानागार प्राप्त हुआ है वो कहां से मिला है तो इसका राइटेंस होजेगा आपसने मोहन जो डालो मोहन जोदारो जो की सिंधो नदी के किनारे है और पाकिस्तान की सिंधो प्रांत में है तो यहां से जो है एक विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है 55 मीटर लंबा है और 33 मीटर चौड़ा है ठीक है और यहां से कराप प्राप्त हुआ है तो यहां से कांसे की एक नर्तकी की मूर्ती प्राप्त हुई है एक जो है सभागार प्राप्त हुआ है एक अन्नागार प्राप्त हुआ है ठीक है तो यहां पे यह चीजें प्राप्त हुई है और इसकी खोच किस ने की है तो मोहन जो दाडों की खोज की थी, राखल दास बनजी ने, ठीक है, राखल दास बनजी ने, तो ये भी आप याद रखेगा, अगला कॉशन है, निमलेखित में से कौन सुमेलित नहीं है, तो बताना है कौन से इसमें, सही सुमेलित नहीं है, हालमगीरपूर, तो ये उत्ता प्रदे और फिर है रोपर तो रोपर जो है पंजाब बे हैं तो C option इसका राइटन शुद्यागा काली बंगा जो की कहाँ पे है तो काली बंगा है राजस्थान में हरियारा में कौन सा अस्थाल है तो हरियारा में बनावली है और राकी गड़ी है अगला question है चन हुदरो के उत्खनन क का निदेशन किसने किया था तो चन हुदरो के उत्खनन का निदेशन किसने किया था जे एच मैके ने जे एच मैके ने जो है चन हुदरो के उत्खनन कारेका निदेशन किया था और इसकी खोच किसने की थी तो इसकी खोच की गई थी N.G. मजूमदार के द्वरा N.G. मजू पूर्षन है रंगपूर जहाँ बंडर्गा था आगला कॉस्षन है तो यहाँ से घर्पा कालीन सब्धा की सांगछी मिले है तो गुजरात के एहमदाबाद में भोगवा नदीके किनारेश दित्ता तो यहाँ पर इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं वीडियो कैसा लगा आपको? कमेंट करके जब बताइएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना न भूलेगा और जो दोस्त नहीं है चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ब